नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS Class 10th की painting का TMA सॉल्व, जो कि सेशन 2023-24 का, यानी जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम अप्रैल 2024 या अक्टूबर 2024 में होने वाला है, वो इस वीडियो पे देख के अपने TMA सॉल्व कर सकते हैं। आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर हमारे इस वीडियो में मिल जाएंगे, साथ ही साथ सारे ही आंसर आपको बिल्कुल एक्यूरेट मिलेंगे। यानी अगर आप हमारे वीडियो में से देख के बनाते हैं तो आपको painting के TMA में 6 में से 6 मार्क्स मिलेंगे। तो painting का TMA जो होता है वो 6 मार्क्स का होता है, क्योंकि थ्योरी जो है इसकी 30 मार्क्स की है और TMA 30% होता है थ्योरी का। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना टाइम वेस्ट करे। उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ, जैसे TMA जो है प्रैक्टिकल शीट्स पे बनाना है और आपको ऑनलाइन अपलोड करना है, किसी भी टाइप के चार्जेस वगैरह आपको पे करने की जरूरत नहीं होती है। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपको और भी मिलती रहेंगी जिसमें हम TMA solve, practical file, NIOS से रिलेटेड अपडेट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 पे आते हैं तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारा दे रखा है, answer any one of the following question in about hundred to, uh, sorry, in about 40 to 60 words. आपको 40 टू 60 वर्ड्स में आपको इसका आंसर देना है। बी पार्ट, uh, सॉरी, ए पार्ट हमने इसका करा है, 2 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्या बोला हुआ है, explain in brief about any one of the ritualistic folk art. ठीक है, तो यहाँ पे आपको इसका आंसर देखने को मिल जाता है। One notable ritualistic folk art in the is the Warli painting, originating from, from the Warli tribe in Maharashtra, India. This art form uses basic geometric shapes to depict scenes from tribal life, rituals and nature. ठीक है, तो ये पूरा का पूरा आंसर आपको एज इट इज उतार लेना है। 2 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भी हमारा कितने मार्क्स का है, 2 मार्क्स का क्वेश्चन है। इसमें भी बोला हुआ है answer any one of the following question in about 40 to 60 words. इसका भी आंसर आपको 40 टू 60 वर्ड्स में करना है। हमने इसका बी पार्ट कर रखा है। अब बी पार्ट में क्या बोला हुआ है, what are the motifs used in kolam painting, kolam paintings, explain the method of kolam paintings, painting. ठीक है, तो कोलम painting के मोटिव्स के बारे में पूछा हुआ है और उसके मेथड के बारे में पूछा हुआ है। तो आपको यहाँ पे इसका आंसर दिख रहा होगा। Kolam paintings are traditional South Indian art form, feature various motifs including geometric shapes, floral patterns and symbolic figures. Created using rice flour, chalk or colored powders, Kolam is drawn on the ground in front of homes. Artists use dots as a guide, connecting them, them to form intricate symmetrical designs, often with cultural or religious significance. ठीक है, तो ये हमारा आंसर नंबर 2 खत्म हो जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 स्टार्ट होता है। Answer any one about, uh, answer any one of the following question in about 40 to 60 words. आपको इसका भी आंसर कितने में देना है, 40 टू 60 वर्ड, यानी 2 मार्क्स का ये भी आपका क्वेश्चन है। इसका हमने बी पार्ट सॉल्व करा है। Which motifs and design are usually taken from Kantha stitches in Bengal. ठीक है, तो आपको यहाँ पे इसका आंसर मिल जाता है। In Kantha embroidery are traditional craft of West Bengal motifs and design typically includes animal, birds, flowers and geometric shapes. The stitches are used to create intricate patterns that often depict daily life, folklore or mythological themes. The craft reflects the artisan's creativity and the stitches, often running stitches, contribute to the overall aesthetic appeal of the finished textile. तो यहाँ पे आपका आंसर नंबर 3 खत्म हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर 4 पे आ जाते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 4 में बोला हुआ answer any one of the following question in about 100 to 150 words. अब इस क्वेश्चन का आंसर जो है आपका 4 मार्क्स का है और इसका हमने ए पार्ट करा हुआ है। Kolam decorative art is a symbol of fortunate, justify the statement. ठीक है, तो यहाँ पे आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो पहला पैराग्राफ आपको यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, और बिल्कुल ध्यान से करना, जितना कम हो सके उतना कटिंग वर्क करना है, बिल्कुल ध्यान से। और एक चीज और बता दूं मैं आपको, अगर आपको ये इसका हैंड रिटन TMA चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, बहुत ही नॉमिनल चार्जेस पे आपको ये अवेलेबल हो जाएंगे। साथ ही साथ अगर आपको इसका नॉर्मल पीडीएफ भी चाहिए तो भी आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको इसका पीडीएफ बहुत ही नॉमिनल से चार्जेस में अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारे तीनों पैराग्राफ खत्म हो जाते हैं और तीनों को आपको एज इट इज उतार लेना है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 5 आ जाता है, answer any one of the following question in about 100 to 150 words. ये क्वेश्चन भी हमारा 4 मार्क्स का क्वेश्चन है। इसका भी हमने ए पार्ट करा है। Who travel tirelessly seeking new sittings and effect of nature to paint and why, explain. तो आपको इसका आंसर दिख रहा होगा, पहला पैराग्राफ आपको दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट लेते हुए चलिएगा।
बाकी आपको अगर कोई भी डाउट वगैरह है तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप हमें कॉल, कॉल करके भी पूछ सकते हो। साथ ही साथ अगर कमेंट, अ, अगर आप व्हाट्सएप यूज़ नहीं कर सक-, करते तो कमेंट करके भी पूछ सकते हो। हमारा इंस्टाग्राम पेज भी आपको दे रखा है, उसको भी फॉलो करें। ट्विटर पेज भी दे रखा है, उसको भी फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सारे अपडेट्स वगैरह मिलती रहती हैं, अपकमिंग वीडियोस की भी, और कोई अगर NIOS से रिलेटेड अपडेट आती है तो उसकी भी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमारा सेकंड पैराग्राफ आपको अभी दिख रहा होगा, ठीक है, और यहाँ से हमारा थर्ड पैराग्राफ और सेकंड पैराग्राफ की कुछ लाइंस वो आपको दिख रही होगी। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर 6 जो है यहाँ से आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 में बोला answer any one of the following project given below. किसी एक प्रोजेक्ट को करना है, हमने इसका ए पार्ट करा है। Different steps of colour paintings are explained with illustration in your practical book. Collect some real flower and put them in flower vase. अब ये क्वेश्चन जो आपको बोला हुआ है इसका ए पार्ट जो है आपको दिख रहा होगा, हमने इसका ए पार्ट जो है सॉल्व करा हुआ है, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा तो जो जो पिक्चर आपको दिखेगी वैसी ही आपको बना लेनी है, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको बनाना है। ये आपका फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ठीक। उसके बाद ये थर्ड वाली हो गई painting और ये वाली हो गई फोर्थ वाली, ठीक है। Difference between water colour and poster colour technique. अब यहाँ पे आपको दे रखा है वाटर कलर और पोस्टर कलर के बीच में डिफरेंस। पहले कंपोजिशन एंड सॉल्युबिलिटी की बात करी गई है, ठीक है। उसके बाद ट्रांसपेरेंसी और ओपेसिटी की बात करी गई है, तो पहले वाटर कलर का लिखा गया है इसमें भी, उसके बाद जो है पोस्टर कलर का लिखा गया है। उसके आगे ड्राइंग टाइम लिख रखा है, कितना टाइम लेता है सूखने में, तो वो दे दिया गया है। और उसके बाद जो है आपके आंसर जो है ख़त्म हो जाते हैं। I hope आपको सारे आंसर समझ में आ गए होंगे किस तरीके से करना है और TMA कैसे सॉल्व करना है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम नेक्स्ट TMA करेंगे। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कौन से सब्जेक्ट का TMA आपको नेक्स्ट चाहिए। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट वगैरह हो तो व्हाट्सएप पे या कमेंट करके या हमारे इंस्टाग्राम पेज पे आप कांटेक्ट करके अपने सारे डाउट्स जो है क्लियर कर सकते हैं। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with EduCenter Delhi.